गंगा सागर की महिमा, कनईलाल भट्टाचारी जी जैसे क्रांती वीरों का तप, भूमी पुत्र, प्रताप दित्य जैसे सपुतों का सौर्य, इस मित्ती का कण कण प्रेरित करने वाला है, हर पीडी को प्रेरित करने वाला है, मैं देख रहा हूँ, आशोल परिबोर्तन, आशोल परिबोर्तन की लहर को तेज करने का काम भी, इसी छेत्र से होने वाला है, पहले चरण में, बंगाल में हुए, शान्ति पुर्णा, और रेकॉर्ड ब्रेक मत्जान में, लोगों ने बीजेपी को भारी समर्थन दिया है, कुछ हफ्ते पहले तक, बंगाल के लोग कह रहे थे, कि बीजेपी इस बार, दो सो सीटे पार कर जाएगी, लेकिन पहली चरण में, जिस तरह का दमदार शुरुवात बीजेपी ने की है, ये साफ है, कि जन्ता की आवाज को इश्वर का भी आशिरवाद मिल गया है, बंगाल में बीजेपी की जीत का आकड़ा, दो सो के भी पार जाएगा, आज दूसरे चरण में भी लोग भारी संख्या में पोलिंग बूद पर पहुँच रहे हैं, हर तरफ बीजेपी ही बीजेपी है, बीजेपी की लहर है, भाई और बेनों, आज यहाँ, आपके बीच, किसी भी चर्चा से पहले, मैं बंगाल की बेटी, शोवा मजुमदार जी को, आदर पुर्वक्स्रद्धान ली देना चाहता हूँ, शोवा जी, बंगाल की उन अंगिनित माताओ, उन अंगिनित बेनों का चेहरा थी, जिन पर त्रुनमल के लोगों ने अत्याचार किया, शोवा जी का वो चेहरा मेरी आँखों से उतरता नहीं है, और मुझे बहुत कर्स होता है, जब मैं ऐसे अपराथ, ऐसे अत्याचार के बाद, दीदी को ये कहता देखता हूँ, कुल, कुल, धमकी और गालियां देने वाली दीदी, अब कह रही हैं, कुल, कुल, दीदी, ओ दीदी, दीदी, तुनमुल कुल नहीं, बंगाल के लोगों के लिए शूल है, शूल, बंगाल को असहनिय पीड़ा देने वाला, शूल है, तुनमुल, बंगाल को रत्तर अन्यित करने वाला, शूल है, तुनमुल, बंगाल के साथ अन्याए करने वाला, शूल है, तुनमुल, दीदी, ओ दीदी, आपना के बंगलार भाई बोने देर, होतार हिशेब दीते होबे, अपना देर के माई देर छेलेर, होतार हिशेब दीते होबे, रोक तेर खेला, रोक तेर खेला, चुल बेना, मैं कहूंगा, आप भी मेरे साथ बोलिये, चुल बेना, चुल बेना, रोक तेर खेला, चुल बेना, रोक तेर खेला, रोक तेर खेला, रोक तेर खेला, चुल बेना, चुल बेना, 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 बाई बीटे कुछ समय में दीदी के फैसले बंगाल की राजनीती का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल भी बन गया है और एक्जिट पोल भी बन गया है दीदी का हर एक्षन देख लीजिए सब कुछ पस्ट नजर आता है शुरुवाती रुख पता चला तो दीदी भवानी पूर सीट छोड़कर नंदिग्राम पहुँच गई नंदिग्राम जाकर लगा और उन्हें लगा कि यहां आकर गल्ती कर दिये है और अब तक का जो बोलिंग का मूर है जो काम पूरा बंगाल करना चाहता था वो आज नंदिग्राम पहले ही कर रहा है गुस्से में वो नंदिग्राम के लोगों के अपमान पर उतर आई पहले चरण की वोटिंग होने के बाद उनकी बौकला हाट और बढ़ गई है कल ही दीदी ने देश के कई नेताओं को संदेश भेज कर मदद की अपील की है जो लोग दीदी की नजर में बाहरी है तुरीस है जीने वो कभी मिलने तक का समय नहीं देती थी अब उनसे समर्थन मांग रही है साथियों आप सोचिये दस साल मुख्यमंत्री रहते अगर मंगाल की सेवा की होती तो दीदी ये करना पड़ता क्या क्या तीन दीन एक ही छेत्र में गुजारने के लिए मजबूर होना परता क्या इवियेम को गाली वो पहले ही दे चुकी है चुनावायो को कटगरे में वो पहले ही खड़ा कर चुकी है दीदी ओ दीदी आपका व्यहवार आपके शब्द आपकी बॉकला हर बंगाल के लोगों में चर्चा का विशय बने हुए है आपने बंगाल के साथ विश्वास गात किया अब आप बंगाल के विनम्र और समरुद भासा सवस्कार यहां की मान मर्यादाओं का भी अपमान कर रही है साथियों मम्ता दीदी को जैश्री राम के आवान से दिक्कत है यह पूरा बंगाल पहले से जानता है ममता दीदी को दुर्गा जी की प्रतिमा के विजर विसर्जन से दिक्कत रही है यह भी पुरा बंगाल पहले से जानता है लेकिन अब दीदी को तीलग से दिक्कत है अब दीदी को भगवा वस्त्र से दिक्कत है और तो और अब दीदी के लोग चोटी रखने वालों को राध्शस कहने लगे है ममता दीदी आपको बोट के लिए किसी को खुश करना है तो यह आपका अधिकार है अब जरूर करिए आपको मुझे गाली देनी है जरूर देते रहिए लेकिन पस्चिम्बंगार के लोगों की आस्था को रामकर्ष्ण परमौंग स्वामी विवेकानन चैतन्य महाप्रभू की पहचान को मैं गाली नहीं देने दूँगा भाई और बेहनों दीदी जिस तरह यूपी और बिहार के लोगों के खिलाब दुश्मनी की भाशा बोल रही है वो उनकी राजनितिक समझ पर सवाल पैदा कर रहा है दीदी आप ये भूल रही है कि आपने सी एम के नाते सम्मिधान की सपत ली हुई है भारत का सम्मिधान आपको इसकी इजाज़त नहीं देता कि आप दूसरे राज्जों का दूसरे राज्जों के लोगों का इस तरह अपमान करें मैं फिर कहूंगा आपको मेरी जितनी बेज़ती करनी हो उतनी बेज़ती करिए स्कुरू डीलाग हो गया जैसी बाते एक से एक बद्दी गालिया आपने मुझे दी है लेकिन दीदी मेरा आगर आपसे यही है कि देश का सम्मिधान का अपमान मत करिए बाबा साब आम बेड कर की भावना का अपमान मत करिए वाकई साथियों मैं हरान हूँ कि दीदी को क्या हो गया है कुछ दिनों पहले मैं बंगलादेश गया था वहां मैंने इक्यावन सक्ति पीठों में से एक जश्वरेश्वरी काली माता मंदिर के दर्शन किये पूजा आर्चना की लेकिन दीदी को इस पर गोरा पत्ती है मैंने ओराकंदी में होरिचोन ठाकुर गुरुचोन ठाकुर जी की पुन्य भूमी में जाकर पूरे देश के लिए आशिरवाद मांगा ये देखकर भी दीदी का गुच्सा सात्वे आसमान पर पहुँच गया आप बताईए साथियों मा काली के मंदिर में जाना गलत है क्या गलत है क्या ये मेरी सारी माता है बहने कह रही है नई गलत नहीं है होरिजन जाकर ची को प्रणाम करना गलत है क्या दीदी ओ दीदी दीदी आप हमको जानती नहीं हो दीदी हम सीजनल सीजनल सद्दा वाले लोग नहीं है हम अपनी आस्ता अपनी परंपरा पर हमेशा गर्व करने वाले लोग हैं बाई और बैनों दीदी की समस्या क्या है वो यह पूरा छेत्र जानता है यह सुन्दर बनका इलाका जानता है गुज पेठियों को खुश करने के लिए दीदी बंगाल के लोगों को भूल गई यहां उन्नयन के नाम पर उन्होंने दस साल में क्या किया इसका कोई ठोस जवाब दीदी के पास नहीं है तेज पानी से बचाने के लिए नेम की क्या हालत है यह आप लोग अच्छी तरह जानते हैं अमपान साइक्रोन के समय आप लोगों की मदद करने के बजाए इन लोगों ने आपको ही लूट लिया उस समय केंद्र सरकार ने जो सेंकडो करोड रुपे बेजे थे वो राहत पीडितों के बजाए टीएमसी के दफ्तरों में पहुँच गए इसी लूट का दूसरा नाम है खेला हो बे दिदिर जोने बांगला खेलार माठ छिलो खेलार माठ आचे आर खेलार माठी थाफक बे बिजे पिर जोने बांगला उन्नोय नेर माठ होए उठ बे बिजे पिर जोने बांगला सिल्पेर माठ होए उठ बे भाई यो बेनो दीदी की सरकार ने सुन्दर बन जैसे परियतन सम्रुद्रक्षेत्र को यहां के दीपो को यहां के तटो का विकास नहीं किया सोनार बांगला के लक्ष के साथ बीजे पि की डबल इंजिन सरकार यहां कनेक्टिविटी को प्रात्विक्ता देगी गंगा सागर की महिमा को गंगा सागर मेले की भव्यता और दिव्यता को बंगाल की भाजपा सरकार नई उचाई पर ले जाएगी साथियों त्रुणमुल की तोला बाजी ने गरीप मध्यमवर्ग उद्यमी सभी का जीना दुस्वार किया हुआ है गर बनता है तो उसमें कट मनी बच्चों के एड्मिशन जोब की एप्लिकेशन उसमें भी कट मनी होम लोन हो एजुकेशन लोन हो अस्पताल में एड्मिशन हो हार जगा कट मनी कट मनी कट मनी गरीबों दलीतों पिछुडों को इस्थिती ने सबसे ज़्यादा परिशान किया है कोरोना काल में भाजपास सरकार ने दिल्ली से मुप्तब चावल भेजा तो उसमें भी कट मनी गरीब की थाली में भी कट मनी प्रदान मंत्री आवाज योजना के तहट पूरे देश में करोडों घर बने बंगाल में केंद्र सरकार ने तीस लाग से जादा घर गरीबों के लिए स्विकृत किये हैं लेकिन कट मनी के कारण यहां अनेक गरीबों के घर अधूरे पड़े हैं हर गर जल इस मिशन के लिए भी केंद्र की बीजेपी सरकार ने सेक्रों करोड रुपिये बेजे लेकिन त्रुणमुल सरकार ने उसका पूरा उप्योग भी नहीं किया इन सारी स्थित्यों को बदलने का काम बंगाल की बीजेपी सरकार करेगी साथियों टी-म-सी सरकार की नीतियों का बहुत बड़ा नुक्सान हमारे किसान भाई बेनों ने उठाया है दीदी की मनमानी की वज़े से बंगाल के लाखों किसान पी-म किसान सम्मान निति के लाप से बंचित है साथियों किसान सम्मान योजना के तहट पूरे देश में दस करोर से जादा किसानों के बेंक खातों में सवा लाग करोर रुपे से जादा जमा कराए जा चुके हैं सवा लाग करोर दस करोर किसानों के खाते में कोई कटमनी नहीं सीधा सीधा बीते तीन वर्षों में देश भर के किसानों के बेंक खातों में सीधे पैसे ट्रांसपर हुए हैं लेकिन दीदी ने बंगाल के किसानों से न जाने किस बात की दुश्मनी न उपाई हैं उन्होंने बंगाल के एक भी किसान को इस योजना से जुड़ने ही नहीं दिया केंद्र सरकार कहती रही किसानों के नाम मांगती रही उनके बैंक के एकाउन मांगती रही लेकिन दीदी ने यहां के किसानों की परवा नहीं की ऐसे जैसे किसानों को सजा करने का मन मना लिया था अब मैं जब आज बंगाल की धर्ती पर खड़ा हूँ बंगाल की पवित्र धर्ती पर खड़ा हूँ बंगाल के बीरों की दर्ति पर खड़ाओं तब मैं आज बंगाल के मेरे किसान भाईयों बैनों को भरोसा देना चाहता हूँ मेरे किसान भाईयों बैनों आप सुन लीजिए मेरी बात को और दो मई के बाद मेरे से हिसाब मागना मैं हिसाब देने के लिए आऊँगा जैसे ही दो मई को बंगाल में बीजेपी की सरकार बनेगी तुरंट ही पी-एम किसान योजना का लाप आप तक पहुंचाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी बंगाल के एक-एक किसान के बैंक खाते में प्रतेक किसान के बैंक खाते में अथाना हजार रुपिया सीधा उसके खाते में ट्रास्फर कर दिया जाएगा पिछले तीन साल की पूरी राची हर किसान के बैंक खाते में सीधी बेजी जाएगी आज दीदी आपके इस अधिकार के सामने दिवार बनके खड़ी है लेकिन ये दिवार हटते ही आपके बैंक खाते में सीधे ये पैसा बेजा जाएगा आपके अधिकार का एक एक टका आपको सीधे ट्रांसपर किया जाएगा पी एम किसान सम्मान योजना मंगाल में डबल इंजिन के डबल मेनिफिट के साथ लागू होगी साथियों दीदी की सरकार ने यहां के हमारे मचवारे भाई बेहनों को भी सरब तोला बाजी दीए दीदी की सरकार ने मच जिवियों के लिए बनाएगे प्रकल्प मच संपदा योजना को रोका डबल इंजिन सरकार इस लागू करेगी ताचि मचली का व्यापार कारोबार आसान हो बंगाल की बीजेपी सरकार मचवारों के बैंक खाते में भी सीधी मदद देगी झाले से वार nephew लाग जिवियों के लिए खाते में की बाते में की सकता का की साओ ही गयाओ और बेया है झाल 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 इतना समय निकाल करके मुझे आसिरवाद देने आये है आप सम माता हूँ भेनों को मैं फिर से एक बार विशेज रुप से प्रणाम करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की